विश्व एक्ता दिवस पर जानिये सर्दार पटेल के अनमोल विचार सर्दार वलब भाई पटेल की जयनती 31 अक्टूबर अर्थात उनके जन्म दिवस के अवसर पर विश्व एक्ता दिवस की रूप में मनाई जाती है देश की आजादी में सरदार पटेल का योगदान हमेशा स्मरणिये रहेगा पांच सवबासर देशी रियास्तों का भारत में विल्लय सरदार पटेल ने ही करवाया था अटल निस्चय से उतफ्रोथ सरदार वलब भाई पटेल की जयनती के मके पर जानिये उनके ऐसे विचारों को जो किसी की भी जिन्दगी में और समाज के परिद्रिश्य में बदलाव ला सकते हैं सरदार पटेल कहा करते थे कि आज हमें उचनीच, अमीर गरीब, जाती पंत्त के भेदभावों को समाप्त कर देना चाहिए तभी हम एक उनत देश की कल्पना कर सकते हैं सरदार पटेल के अनुसार मनुष्य को ठंडा रहना चाहिए और कोद नहीं करना चाहिए क्योंकि लोहा भले ही गर्म हो जाए परन्तु हत ओडे को तो ठंडा ही रहना चाहिए अईयथा वे स्वेम अप्तना हता जला डालेगा सरदार पटेल के विचार से व्यक्ति की अधिक अच्छाई उसके मार्ग में बाधक है इसलिए अपनी आखों को कुरोध से लाल होने दीजिए और अयाय का सामना मजबूत हाथों से कीजिए सरदार पटेल के अनसार इंसान को अपना अपमान सहने की कलाभी आनी चाहिए इस प्रकार सरदार पटेल के विचारों से एक नई उर्जा कसंचार होता है सरदार पटेल की एक ही इच्छा है कि भारत एक अच्छा उत्पादक और इस देश में कोई अनके लिए आसू बहाता हुआ भुखा ना रहे